आज हम देखेंगे साधारण ब्याज से संबंधित उदाहरण। प्रवीण ने एक साहूकार से बारह हज़ार रुपए का कर्ज लिया, जिसके लिए वार्षिक दर तेरह प्रतिशत निश्चित किया गया। पता कीजिए, तीन वर्ष के बाद प्रवीण साहूकार को कितने रुपए साधारण ब्याज, यानी Simple Interest के रूप में देगा। हल एक, यहाँ बारह हज़ार रुपए का कर्ज लिया जा रहा है, इसलिए मूलधन बराबर बारह हज़ार रुपए, ब्याज की दर बराबर तेरह प्रतिशत प्रति वर्ष है। इसका अर्थ यह है कि प्रवीण अगर सौ रुपए का कर्ज लेता है, तब उसे एक वर्ष के बाद तेरह रुपए ब्याज के रूप में साहूकार को देने होंगे। अतः बारह हज़ार रुपए के कर्ज पर एक वर्ष का ब्याज होगा बारह हज़ार गुणा तेरह बटे सौ बराबर एक हज़ार पाँच सौ साठ रुपए। इसलिए तीन वर्ष का साधारण ब्याज है तीन गुना एक हज़ार पाँच सौ साठ रुपए बराबर चार हज़ार छह सौ अस्सी रुपए। अतः तीन वर्ष के बाद प्रवीण साहूकार को चार हज़ार छह सौ अस्सी रुपए साधारण ब्याज के रूप में देगा। हल दो, इसी उदाहरण को हम सूत्र से भी हल कर सकते हैं। तो बताइए, साधारण ब्याज के लिए सूत्र क्या है? सोचिए सोचिए। सही सोचा। साधारण ब्याज आय प्राप्त करने का सूत्र है आय बराबर पी आर टी बटे सौ। यहाँ P बराबर मूलधन बराबर बारह हज़ार रुपए है, T बराबर समय बराबर तीन वर्ष है, R बराबर ब्याज की दर बराबर तेरह प्रतिशत प्रति वर्ष है। इसलिए साधारण ब्याज आय बराबर बारह हज़ार गुणा तेरह गुणा तीन बटे सौ बराबर चार हज़ार छह सौ अस्सी रुपए। अतः तीन वर्ष के बाद प्रवीण साहूकार को चार हज़ार छह सौ अस्सी रुपए साधारण ब्याज के रूप में देगा। अगला उदाहरण, कमला ने पैंतीस हज़ार रुपए सात दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से बैंक में जमा किए। ज्ञात कीजिए उसे नौ महीने बाद कुल कितना मिश्र धन यानी अमाउंट प्राप्त होगा। यह बड़ा ही मज़ेदार सवाल है। यहाँ हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले हमें समय महीनों में दिया है, इसलिए इसे हमें वर्षों में परिवर्तित कर लेना आवश्यक है। क्या आप बता सकते हैं हम महीनों को वर्षों में कैसे व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए।
यहाँ हम एक एक विधि यानी यूनिटरी मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। हमें पता है कि 12 महीने बराबर एक वर्ष, इस प्रकार एक महीना बराबर एक बटे बारह वर्ष है। अब हम कह सकते हैं कि नौ महीने बराबर एक बटे बारह गुणा नौ वर्ष है, यानी कि नौ बटे बारह वर्ष है। इसे ही हम सरल रूप में तीन बटे चार वर्ष लिख सकते हैं। तो चलिए पहले साधारण ब्याज प्राप्त करें। साधारण ब्याज का सूत्र है I बराबर पी आर टी बटे सौ। यह I यानी साधारण ब्याज है, P यानी मूलधन बराबर पैंतीस हजार रुपए है, T यानी समय बराबर तीन बटे चार वर्ष है, R यानी ब्याज की दर बराबर सात दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष है, बराबर पचहत्तर बटे दस प्रतिशत प्रति वर्ष बराबर पंद्रह बटे दो प्रतिशत प्रति वर्ष। इस तरह से I बराबर पैंतीस हजार गुणा पंद्रह बटे दो गुणा तीन बटे चार बटे सौ बराबर पैंतीस हजार गुणा पंद्रह गुणा तीन बटे दो गुणा चार गुणा सौ बराबर एक हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपए। ध्यान दीजिए, एक हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपए यह साधारण ब्याज है, लेकिन सवाल में हमें मिश्रधन पता करने के लिए कहा गया है, इसलिए आइए मिश्रधन पता करें। मिश्रधन बराबर मूलधन धन ब्याज, यानी A बराबर P धन I। A बराबर एक हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपए धन पैंतीस हजार रुपए बराबर छत्तीस हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपए। इसलिए नौ महीनों बाद कमला को कुल छत्तीस हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपए मिश्रधन प्राप्त होगा। अगला उदाहरण, रमेश ने बैंक में विद्यार्थी सेविंग खाता खोला और उसमें छह प्रतिशत वार्षिक दर से दो हजार रुपए जमा किए। कितने वर्षों के बाद उसके खाते की कुल धनराशि दो हजार तीन सौ साठ रुपए होगी? यहाँ P यानी मूलधन बराबर दो हजार रुपए है, R यानी कि ब्याज की दर बराबर छह प्रतिशत प्रति वर्ष है, A यानी मिश्रधन बराबर दो हजार तीन सौ साठ रुपए है और हमें पता करना है समय यानी T का मान। मिश्रधन बराबर मूलधन धन ब्याज 2360 बराबर 2000 रुपए धन ब्याज, इसलिए ब्याज बराबर 2360 रुपए ऋण 2000 रुपए बराबर 360 रुपए। कितने वर्षों के बाद साधारण ब्याज 360 रुपए होगा, यह ज्ञात करने के लिए हमें साधारण ब्याज के सूत्र का उपयोग करना होगा। I बराबर पी आर टी बटे सौ, तो 360 बराबर 2000 गुणा छह गुणा टी बटे सौ, यानी कि 360 गुणा सौ बटे 2000 गुणा छह बराबर टी।
या इसे ही हम ऐसे लिखेंगे, T बराबर 360 गुणा सौ बटे 2000 गुणा छह वर्ष। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा T बराबर तीन वर्ष, यानी कि समय बराबर तीन वर्ष। अतः तीन वर्षों के बाद रमेश के खाते की कुल राशि 2360 रुपए होगी। तो आज हमने देखे साधारण ब्याज से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।